नमस्कार, STV News देख रहे आप आज की पर्मोख खबरों के साथ मैं हूँ नफी संजुम। आईए नजर डालते हैं सबसे पहले सुखियों पर नहीं रहीं लोग आई का शार्दा सिनहा देरात हुआ उनका नीधन एमस हॉस्पिटल दिल्ली में 72 वर्ष की आईउ में ली अन्तिमसास पुर्वी चमपारन जिले के डी-ेम और स्पी ने छट गाटों का किया नेरिक्षाण दिये गए कई आवशक दिशाने रहे लोक आस्था का महापर्व चट के दूसरे दिन पूरे हर्षो लास के साथ मनाया जा रहा है खरना कल संधिया काल दिया जाएगा भगवान भाषकर को अर्ग नगर निगब द्वारा चट गाटों की साफ सफाई का दिया जारा अंतुम रूप आस्था के महापर्व के दूसरे दिन सभी गाटों पर की गई वेरिकेटिंग सुमेश्वरनात महुटसर को लेकर कॉंग्रेस के जिला अध्यक्ष ने जिला परशासन पर बोला हमला का किसरी शुमेश्वरनात महुटसर का आयोजन नहीं बल्कि भाचपा महुटसो का कराया गया आयोजन मोतियारी पुलिस का शराब कारोबारियों के खिलाफ अभियान जारी अलग अलग जगों से शराब के साथ दो तसकरों को भी किया गया गिरफतार सदर अनुमंडल परादी कारी द्वारा विभिन ने घाटों का किया गया देरी खषण दिये गए कई अहम दिशा निर्देश मदबन पर्खंट से किसान के घर में चोरी का मामला आया सामने चार से पांच लाख रोपे की चोरी का है अनुमान पुलिस कर रही पूरे मामले की जाच पड़ता परसिध लोग गीत गाई का शारदा सिन्हा का कल देर रात एमस हॉस्पीटल में निंधा दो गया बिहार के मिधला चेतर की मूल निवासी शारदा सिन्हा ने अपने अनोखे अंदाज और मधूर आवाज से न सिर्फ बिहार बलकी पूरे देश में अपनी अलग भाचान बनाई थी उनका नीधन संगीत जगा के लिए एक बड़ी छटी के रूप में मानी जा रही है शारदा सिन्हा ने लोग गीतों को एक नया मुकाम तक पहुचाया था चटपर्ब के उनके गीत दीनानाथ पटना के घाट पर आदी आज भी चटपर्ब की शान बना हुआ है उन्होंने बॉली हुट के लिए भी कई गाने गाये थे उनकी आवाज और शेली ने उन्हें एक अमर लोग गाई का बना दिया उनके नीधन की खबर मिलते ही संगीत जगत में शोक की लहर दोड़ गई कई मशूर हस्तियों और उनके परशासकों ने शोसल मीडिया पर शदांजली अरफित की है संगीत छेत्र में शारदा सिनहा का योगदान हमेशा यात किया जाएगा और उनके गीत हमेशा शुरोताओं के दिल में बसे रहेंगे शारदा सिनहा के नीधन पर संगीत और रंग मंद से जुड़े चंपारन के कई हस्तियों ने अपने अपने तरीके से उन्हें संदांजली दी है गुल चुक गलते हामार गुल चुक गलते हामार गोदी के बालक बाजे दिहा मैया ममता दूला नमस्कार प्रणाम मैं वंदना सिंधालोग गित गाई का जो मैं समस्ते पूर मेरा माई का हुआ और मैं समस्ते पूर ओमेंस कॉलेज में शारदा दिदी से सीखती थी आज बहुत दुख के साथ कहना पर रहा है कि आज उनका सरीर यहां से छूटा है वो अजर अमर है और अमर रहेंगी उनके गित जब छट गित बचते थे तो लगता था कि छट आ गया लोक आस्ता के महापर्व छट के दूसरे दिन आज पूर्वी चंपारण जिले के जिलाधिकारी सौरब जुरवाल अवं पुलिस अधिक्षक्ष और परभात के द्वारा सभी छट गाटों का दिरिक्षड किया गया सडकों को भी दुरुस्त कराया जा रहा है ताकि छट वर्तियों को आने जाने में कोई परिशानी न हो वही ट्रैफिक ब्यवस्था को भी पूरी तरह से दुरुस्त करने का निर्देश दिया गया जिल्य परशासल लगातार चट गाटों की मोनीटरिंग कर रही है ताकि किसी परकार की कोई परिशानी न हो वही पुलिस अधिक्चक स्वड परभात ने कहा कि पुर्वी चमपारन जिलेवासियों को मैं सबसे पहले चट की हार्दिक शुभ कामनाय देता हूँ इसके साथ साथ सभी थाना अध्यक्षों को उनके द्वारा निर्देश दिया गया कि ट्रैफिक बिवस्था पर विश्यत द्यान दे ताकि चट पर समागरी खरीदने वालों और लोगों कोई परिशानी का सामना न करना पड़े चुना और श्रजम के लिए बोदा गया है और डेपूटेशन की गई है ट्रैफिक के विवस्था के लिए एस्पी साब ने देशी है तो पुछिश करेंगे कोई समस्य ना पर विवस्था है डेपूटेशन है हर जागया पर कंट्रोल राएगा हमारी घस्टी काडिया रहे पुर्वी चंपारन समेथ पूरे बिहार में लोकास्था के महापर्ब का रौनक देखने को खूब मिल रहा है बतादे कि मोतिहारी के बाजारों में अब लोग अंतिम रूप से चट के सामागरी खरीगते हुए देखे जा रहा है जिसको लेकर बाजारों में काफी भीडब बिहार में देखने को मिल रही है लोकास्था के इस पर्व का आज दूसरा दिन खर ना मनाया जा रहा है सभी चटवर्ती मिट्टी के चूले पर मीठे की खीर और रोटी बनाकर चटी मैया को भोग लगाएंगे और कल संध्याकाल में बगवान भासकर को अर्थ दिया जाए बिहार का खास करके और अब पूरे देश अस्तर पर अब छट को धिरे-दिरे मनाया जा रहा है यह आस्था का महापर्व है और हम लोगों की आस्था छट के परती सबसे जादे होती है बिहारियों की और इस औसर पर आज सबसे खुसी का बात यह है कि पूरे बाजार में आ करोना काल से हलका हो गया था इस साल सबसे जादे चहल पहल दिख रहा है और भगवान सुर्ज का और भाशकर का एवं चठी महिया का असिरवाद हम सभी लोगों पर बना रहे हैं ऐसी कामना हम करते हैं और मेरी बहुत-बहुत कामना है चटके मोतिहारी नगर निगम द्वारा घाटों की सफाई अंतिम चरण में की जा रही है आपको बता दे कि नगर निगम द्वारा इस बार सभी 222 घाटों की साफसफाई की जा रही है वहीं चटवर्तियों के लिए घाटों पर बड़े-बड़े पंडाल और लाइट की भी बेवस्ता की गई है ताकि चटवर्तियों को आने जाने में कोई परेशानी न हो इसको लेकर नगर निगम परशासन पूरी तरह से मुस्तेद दिख रही है इस दोरान मोतिहारी के रोबिन कलव घाट पर भी साफसफाई का कार्ज चल रहा है वहीं वाट पारशत परतीनी दी राजेश पटेल ने बताया कि चटगाट की साफसफाई अन्तिम्चरन में चल रही है और हर साल हम लोगों के द्वारा माचीस और अगरबत्ती चटगाटों पर वित्रण किया जाता है इस साल भी यकार्ज जरूर किया जाएगा लगवक 6,000 से अधिक चटवर्ती यहां पूजा करने आते हैं इसी बीच उनों ने बताया कि नगर निगम परशासन की तरब से भी उन्हें पूरा सा योग मिल रहा है कल पेजर की विवस्ता होगी आपके सामझ देख रहा है कि पेजर लाकर रखा हुआ हाथ धोने के लिए लोग क्या अची विवस्ता भी रोबिंग क्लंब हाट के कितनी लोग क्या निकमी रहती है ऐसे तो हम लोग काउंट करते हैं चुकि हम लोग अगर बत्ती और धरा सलाई मुफ्त बाठते हैं यहाँ पर पुजय के लिए तो छे सो दोड़ा आता है और एक दोड़ा के साथ छे से साथ हमें जोड़ लिए तीन से चार्यार का भीण यहाँ उतलब भशाएगा पुर्वी चमपारंज जिला कॉंग्रेस कार्याला में एक बैठक को संबोधित करते हुए जिला कॉंग्रेस कमीटी के अद्यक्ष इंजिनियर शसी बूसंड राय उर्फ गपु राय ने शुमेस्वर नात महत्सों को लेकर जिला परशासन परा आरोप लगाया है कि श्री शुमेस्वर महत्सों को परशासन सरकारी महत्सों नहीं बलकि भाजपा महत्सों बना दिया है। जिला परशासन के सोजन्द से किया गया। लेकिन या महत्सों केवल भाजपा का महत्सों बनकर रह गया। को ही संबोधित करने का मौका मिला। वहीं जिले के दूसरे जनपरतिनीदी को संबोधन करने का मौका तक नहीं मिला। मोतिहारी पुलिस आजकल शराब तसकरों के खिलाप लगातार कारवाई करती हुई दिखाई दे रही है। इसी बीच अब शराब पीने और शराब बेचने वालों की खैर नहीं है। मोतिहारी पुलिस ने एक बार फिर से आदापूर थाना पिपरा कोठी थाना और जरुखर थाना सहीत अन जगों पर लगातार छापे मारी कर शराब तसकरों के विरुद्ध बड़ी कारवाई की है। इस दोरान 98 लिटर नेपाली शराब एवं 5 लिटर विदेशी शराब भी परामत किया गया। तथा दो तसकरों को एक साइकल एवं मोबाईल के साथ गिरफतार किया गया। चेंजिंग रूम वास्थाई शोचाले अस्थानिये गोताखोरों की परतिन्यूकती एवं नियंतरन कच आदी की बेवस्ता शुनिश्चित करने का भी निर्देश्ट दिया गया। इसके साथ ही चटगाटों की भीड़ भाड़ वाले इस्थानों पर पटाखे की बिक्रियों परियोग पुन रूप से परतिबंध को लेकर सक्त निर्देश दिये गया। पुरवी चमपारन जीले के मदुबन थाना चित्र के बहुआरा गाउं इस्तित्वाट नंबर आठ में एक किसान के घर में भीशन चोरी का मामला परकाश में आया। बताया गया है कि गाउं के बच्चा बाबु परसाथ के घर में मंगलवार की देराज चोरों ने निशाना बनाया। घर के पीछले दर्वाजे से घुष कर घर में सो रहे दो उनके पुत्रों के कमरों को बंद कर दिया। उसके बाद जिस कमरे में दो ट्रॉंक अटैची वगरा रखा हुआ था उसे तोर कर बाहर लाए और सभी समानों की चोरी कर ली है। देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर उनके घर का समान तोर कर चोरों द्वारा फेका गया है। और इधर जेवर आदी भी निकाल कर लेगा है चोरों और पूरा समान यहां पर छीट दिया है। यहां पर काफी संख्या में अस्थानिये ग्रामिन भी उपलद है। और यहां हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है बचलाल प्रसाद जी के पूत्र जो आपको बताएंगे कि किस तरह से इनके घर में घटना हुई है। कैसे चोरो ने भीशन चोरी को अंजाम दिया है और छोठ पर्व के पूर्व चोरो द्वारा इस तरह की घटना को अंजाम दिये जाने के बाद गाव में एक तरह से दोसत का और भय का महल है। आईए हम जानते हैं पहले ही अपने नाम बताईएं। और नाम मितलेश परसाथ ग्राम बहुहरा भार पोस्ट बाजितपूर ठाना मधवर लिलापूर विचंपार एक बज़े के करीब में हुआ है सब घटना जिसमें एक लाख रुपए कैस तीन लग से उपर फलस का जेवर ले गया है। किस तरह से घटना हुई है। आया है तो हम लोग सोई हुए थे उसके बाद बाहर से खुंडी लगाया है उसके बाद वो सब चुरा के लिए आया है बाहर। किया लग रहा है चोड़ों की संख्या कितनी रही होगे दस वारा से उपर रहा हूँ अभी आप जहां खड़ा है यहां आपके घड़ का ठैची वगार अफ्यका हुआ है इसमें कपड़े ओगारा थी थे कपड़ा उपर ले गया है बढ़े बढ़े सारी उनी ले गया है ब